हिमाचल परिवहन सेवानिवृत्त कल्याण संघ की बैठक जसूर में संपन्न हुई। इस बैठक में संघ के प्रदेश उपाध्यक्ष कृपाल पठानिया मौजूद रहे। प्रदेश उपाध्यक्ष कृपाल पठानिया ने कहा कि इससे पूर्व मुख्यमंत्री और परिवहन मंत्री सहित मुख्य सचिवों के साथ बैठक की गई थी, जिसमें निर्णय लिया गया था कि परिवहन पेंशनर्स को हर माह सात तारीख तक पेंशन भुगतान कर दिया जाएगा। साथ ही छठे वेतन आयोग के लाभ भी पेंशनर्स को दिए जाएंगे। अतिरिक्त पेंशनर्स की समस्याओं का स्थायी समाधान करने को लेकर भी चर्चा की गई थी और सरकार ने इन सभी के लिए हामी भी भरी थी, लेकिन आज दिन तक सरकार ने अपनी कथनी पर कार्य न करते हुए परिवहन पेंशनर्स का शोषण किया है। सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि अगर सरकार इकतीस अगस्त तक पेंशनर्स की समस्याओं का स्थायी समाधान नहीं करती है तो मजबूरी में उन्हें उग्र आंदोलन करना पड़ेगा।
आज दिनांक बारह जून बीस सौ बाईस को नूरपुर जोन की हमारी बैठक जसूर स्थित मंडलीय कार्यशाला में संपन्न हुई है। इसमें विशेष रूप से परिवहन कल्याण मंच की प्रदेश कार्यकारिणी का शीर्ष नेतृत्व का हम धन्यवाद करते हैं, जिनके प्रयासों से प्रदेश सरकार एवं निगम प्रबंधन जो है वो फैसले के मुताबिक हमें प्रत्येक माह की प्रथम सप्ताह में पेंशन देने पर राजी हो गया है। अब हमें मासिक रूप से पेंशन मिलना शुरू हो गई है। साथ में इकतीस मार्च बीस सौ बाईस तक जितने भी हमारे कर्मचारी भाई सेवानिवृत्त हुए हैं उनको पेंशन के लाभ मिलना शुरू हो गए हैं तथा अप्रैल दो हज़ार बाईस में जो सेवानिवृत्त होंगे उनके भी पी पी ओ तैयार होके पड़े हुए हैं, अब अगले महीने में आ जाएंगे। साथ में छठे वेतन वेतन आयोग की जो सिफारिशें हैं वो इस निगम प्रबंधन ने मान ली है, उसके लिए कसरत हो रही है। जैसे ही कार्यरत कर्मचारियों को छठे वेतन आयोग की सिफारिशें सिफारिशों का लाभ मिल जाएगा, उससे ठीक एक माह के बाद जो है सेवानिवृत्त कर्मचारियों को देने के लिए।